Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज हम जा रहे थे सोना खरीदने। थोड़ा सा दूरी पे जाना पड़ता है, घर से दूरी है, वहाँ पे मार्केट है तो वहाँ पे जाना पड़ता है। तो मैं और मेरी सिस्टर बस के द्वारा जाते थे। ये मेरी छोटी वाली सिस्टर है जिसके लिए हम थोड़ा बहुत जो है जेवर अभी से जोड़ना स्टार्ट कर रहे हैं। तो हमने जैसे ही व्लॉग स्टार्ट किया तो पीछे एक विमल जुबा केसरी <laughs> वाला लोगो दिख गया, इससे हमें हंसी आ गई। और आज इस व्लॉग के ज़रिए मैं अपने दिल की कुछ बातें शेयर करना चाहती हूँ, तो व्लॉग को एंड तक ज़रूर देखना और सही और गलत में फ़र्क करके मुझे ज़रूर बताना। ये आपकी ज़िम्मेदारी है कि मैं सही बोल रही हूँ कि गलत, ये आप मुझे बताओगे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो मेरी सिस्टर है ये हम सबसे छोटी है, आ, मेरे से तो दस साल छोटी है और अभी भी इसकी शादी में पाँच चार पाँच साल बाकी है। लेकिन आज से ही हम आ, इसके लिए चांदी के थोड़े बहुत बिछिया हो गए, कोई अंगूठी हो गई, थोड़ी थोड़ी चीज़ें इकट्ठा करने लगे, ठीक है। अभी इसकी सगाई की बात भी चल रही है तो हम अभी से इकट्ठा करने लगे। तो मैं ये सोच रही हूँ कि मेरे माता पिता में जब मैं नहीं करती थी, क्योंकि मेरी मम्मी करने वाली थी, पापा करने वाले थे, पापा की भी हिम्मत थी उस टाइम, अब उनकी भी हिम्मत नहीं है और मम्मी भी नहीं है, दोनों चीज़ें। तो आज जिम्मेदारी मेरे ऊपर है नहीं, लेकिन उस समय उन्होंने मेरे लिए किया। आप सोचो कि माँ बाप शुरू से लेके अंत तक बच्चे के लिए कितना कुछ करते हैं, बेटी के लिए स्पेशली क्या कपड़े उनको देने हैं, क्या ज्वेलरी इस बच्ची को देनी है, बर्तन, इलेक्ट्रिक सामान, जो भी शुरू शुरू से लेके अंत तक जो जो देना होता है वो वो देने के लिए वो इकट्ठा करते हैं चार पाँच साल तक। बेटी को बड़ा करते हैं, उसको पढ़ाते हैं, फिर उसको क्या देना उसके लिए इकट्ठा करो, फिर उसकी शादी करो, शादी करने के टाइम उसको क्या दे के भेजना है, फिर उसके घर में जितने भी फंक्शन होंगे उसके परिवार में उसके लिए भी जा जा के उनके घर पे जो भी करना है वो करो, ठीक है। अब वो चीज़ें करने के बाद भी अगर किसी बच्ची का एक साल, दो साल, तीन साल में रिश्ता टूट जाए किसी भी कारणवश, आप सोचो कि उनके माँ बाप के ऊपर कितना कुछ गुजरेगा, मेरे माँ बाप के ऊपर कितना कुछ गुजरा होगा। आज मैं ये चीज़ें समझ रही हूँ। हालांकि एहसास मुझे पहले से है कि उनके साथ बहुत गलत हुआ है, मेरे से ज़्यादा उनके साथ गलत हुआ है, क्योंकि मेरे साथ तो जो होना था होगा, लेकिन उनके साथ ये हुआ है कि उन्होंने कभी ऐसी उम्मीद भी नहीं की होगी कि मेरी बच्ची को भेज के मैं इसको वापस घर लाने की नौबत आ जाएगी। और ये वाली जगह जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये अगर किसी को समझ में आए तो मुझे कमेंट ज़रूर कर देना, नहीं तो फिर मैं अगले व्लॉग में आपको ज़रूर बताऊँगी ये कौन सी जगह। तो ऐसे मेरे कहने का मतलब है कि शुरू से लेके अंत तक इतना कुछ करने के बाद अगर बच्ची घर बैठ जाए, एक बच्चा भी पास में हो, तो आप सोचो कि वो कोई शौक़ से नहीं बैठेगी कि कोई खुशी से नहीं बैठेगी कि भाई मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपने घर आ गई हूँ वापस, ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होता। और जो लोग ऐसे एलिगेशन लगाते हैं ना कि घर पे बैठिए, ये तो जाती ही नहीं, ये तो घर पे, तो आप हमारे घर की बात को नहीं जानते। आप नहीं जानते कि हमारे साथ क्या-क्या हुआ होगा वहाँ पे, तब जाके ये नौबत आई है, तब जाके हम आके अपने ही माँ बाप की छाती पे बैठे। हमें अच्छा लगता है ना उनको अच्छा लगता है, तब भी हमें बैठना पड़ता है, क्योंकि ये हमारी मजबूरी है एक तरह से। ये हमारी मजबूरी है कि हम कहीं नहीं जा सकते। और ठहरी लड़कियाँ, फिर लड़कों को कोई गलत नहीं बताता, फिर लड़कियों को ही सारे गलत बताते हैं। आज से इसकी शुरुआत हो गई कि भाई इसके लिए चप्पल लेने हैं, इसके लिए कपड़े लेने हैं, इसके लिए थोड़ी बहुत ज्वेलरी छोटी मोटी, जैसे नाक की एक नाक का कांटा लेने भी जाते हैं ना तो अपन सोचते हैं कि आ, अरे तीन हज़ार, अच्छा तीन हज़ार इकट्ठे हो गए, तीन हज़ार इस बार है ना इकट्ठे हो गए तो इस बार इसके नाक का कांटा ले आते, इस बार इसके चढ़े ले आते, मतलब पैर में जो पायल पहनते वो ले आते हैं, इस बार इसके गले का कुछ ले आते, इस तरीके से इकट्ठा करते। तो इसकी अब शुरुआत हुई है। तो मेरी सोचो कि उस टाइम तो हमारे घर में भी कुछ नहीं था, मतलब हमारे घर में गरीबी थी, मेरी पारिवारिक स्थितियाँ बिल्कुल अच्छी नहीं थी, ठीक है। दो वक्त का खाना ज़रूर खाते थे हम और लोगों में व्यवहार ज़रूर रखते थे। इस तरीके से हमारे जीवन निर्वाह होता था। और उस समय भी मेरे माता पिता ने कोई कमी नहीं रखी कि भाई मेरे को कुछ दिया नहीं कि लिया नहीं, बहुत कुछ किया, ठीक है। और वो जो दिया वो भी मुझे वापस नहीं दिया। इतने नीच लोग हैं, उन्होंने सारा मेरा खा लिया। खैर कोई नहीं, ईश्वर देखेगा, मैं तो किसी को कुछ नहीं कह रही हूँ। और बाकी जो कोर्ट है वो जो कोर्ट निर्णय करेगा वो मुझे सर्वोपरि है, क्योंकि मैं अपने न्यायालय पे पूर्ण भरोसा करती हूँ। तो इस तरीके से बहुत बहुत तकलीफ़ होती है ना, तब ये बातें निकलती है। और मैं मार्केट में घूमी, इसके लिए कुछ कपड़े लत्ते लेने थे वो लिए, और कुछ चप्पल वगैरह लेने थे वो लिए। और जब हम सोना ख़रीदने गए और हमने एक रमझोल जिसे कहते हैं, मैं आपको यहाँ पे एक फ़ोटो लगा दूँगी, इस तरीके से इसने कहा कि जीजी मुझे पा-, पायल नहीं लेनी है, मुझे ऐसे रमझोल लेनी है। तो हमने रमझोल के जब उसका तोल करवाया तो एक ही झटके में उसने बोला पंद्रह हज़ार, चांदी की चीज़ के पंद्रह हज़ार। मैं सोच के एकदम स्तब्ध हो गई कि सोचो इतनी छोटी सी चीज़ के इतने पैसे, तो कैसे कैसे मैनेज किया होगा माँ बाप ने। जब हमारा घर भी नहीं बना हुआ था, कच्चा घर था, उनके लिए मेरे माँ बाप ने घर बनाए कि भाई मेरे जवाई बेटी जवाई आएंगे तो कहाँ रहेंगे, घर बनाया, कमरे ठीक करवाए, दरवाजे लगवाए, पता नहीं उनके लिए ही सारा कुछ क्यों किया। हम लोग भी तो यहीं थे, उन, उन्होंने हमारा नहीं सोचा कि हमारे बच्चे दुखी है, क्योंकि बारिश आती थी ना तो मेरे घर में पानी गिरता था ऊपर से, जगह जगह छिद्र हुए रखे ना थोड़े थोड़े, तो उस तरीके से पानी गिरता, तो कभी यहाँ टप लगाया, कभी यहाँ पे बाल्टी लगाई, वहाँ टप लगाया, फिर वो पानी बाहर गिराया, फिर दूसरा लगाया, इस तरीके से। लेकिन उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा कि बच्चों ने जो तकलीफ़ उठाई वो उठाई, लेकिन जवाई के लिए सब कुछ करा कि मेरे बेटी जवाई आएंगे तो कहाँ रहेंगे। माँ बाप ने बुरा नहीं किया, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि उन्होंने उनका क्यों सोचा, वो उन्होंने अच्छा सोचा, पर अच्छे का परिणाम अगर बुरा आ जाए ना तो फिर दिक्कत होती है, फिर बहुत दिक्कत होती है। खैर <laughs> मेरे दिल में जो मतलब बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, बहुत भड़ास है, लेकिन बस यही कि मैं किसी के लिए नहीं वो करना चाहती कि ठीक है, मेरे पास बहुत सारी चीज़ें ऐसी है विथ प्रूफ है। प्रूफ एक्चुअली मैंने कभी प्रूफ इकट्ठा करने की सोची नहीं, बट कोर्ट केस का मामला ऐसा चला कि मुझे प्रूफ हर चीज़ के रखने पड़े और वो आज तक मेरे पास है। और बाकी क्या बोलूँ मैं, बहुत दुख होता है। फिर हमने थोड़े से जामुन लिए, ये जामुन गर्मियों में आते हैं हमारे यहाँ पे, तो ये जामुन लिए मैंने और मेरी सिस्टर ने खाए। रास्ते में चलते चलते फिर हमने नाश्ता किया। यहाँ पे ये बैंगल्स शुरू हो जाते हैं वन फिफ्टी रुपीज़ से शुरू हो जाते हैं, और ये हमारे जो राजपूती सूट के ऊपर है ना, एकदम मैच करके आप अपने अपने हिसाब से ले सकते हो। तो बहुत ही सस्ते होलसेल में भी अगर आपको चाहिए तो ये जगह का मैं आ, बता दूंगी आपको कौन सी जगह। और अगर आपको ऐसे भी चाहिए एक आध जोड़ी, दो जोड़ी, दस जोड़ी ऐसे भी चाहिए अपने सूट के हिसाब से, तो भी आप ले सकते हो। ऐसे आ, मतलब मैं थोड़ा-थोड़ा शूट करने की कोशिश कर रही थी कि मैं आपको दिखाऊं कि इस मार्केट में पूरा अच्छे से एक्सप्लोर करूं, लेकिन मेरे से हो नहीं पाया। आपको पता है मेरी दिक्कत है, मैं बाहर की व्लॉगिंग अच्छे से नहीं कर पाती हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगी, अभी भी मैं कर ही रही हूँ कोशिश, और और करूँगी। तो ये सब बातें मैं इसलिए आपको बोल रही हूँ क्योंकि एक कोई भी व्यक्ति ना फट से गलत कहने में फट से आगे आ जाता है कि अरे नहीं वो तो नहीं, वो तो बेचारे सीधे हैं, यही गलत है। ये मेरे साथ हुआ है। जैसे हमारे कोई पहचान वाले थे तो उनको वो मिले होंगे, तो वो तो ऑब्वियसली मेरे को उनको मिलेंगे तो वो तो मेरी बुराई करेंगे। जब उन्होंने बुराई की तो उन्होंने कहा कि वो तो बेचारे सीधे, यही बदमाश है। मैं बदमाश कैसे हुई? मैं आपके सामने बड़ी हुई हूँ, मैं इसी गाँव में बड़ी हुई हूँ, आपको बदमाश लगे, किसी और ने तो आके हमें नहीं बोला। खैर वो सब चीज़ें मैं नहीं डिस्कस करूँगी, फिर कभी बताऊँगी कि वो कौन लोग थे जिन्होंने क्या कुछ कहा। और यहाँ से मैं आपको दिखा रही हूँ अपना कॉलेज जहाँ से मैंने शिक्षा दीक्षा प्राप्त की शादी के बाद, बच्ची के बाद, ठीक है। तो ये बीच में मेरा कॉलेज आता है, तो इस कॉलेज में मैंने अपनी शिक्षा दीक्षा पूर्ण की। और बस ऐसा सा कुछ हमारा शहर है और गांव तो है ही, गांव तो आप देखते ही हो व्लॉग में। और ये सब चीज़ें खैर मैं इतना नहीं बोलना चाहती थी, पर मेरे मन में ऐसे आया कि मैं क्यों नहीं बोलूँ, क्योंकि कितना कुछ करते हैं और उसके बाद ऐसा कुछ होता है तो फिर बहुत <laughs> छोड़िए। और ये है हमारा उम्मीद भवन, जहाँ पे आपको पता होगा तो प्रियंका चोपड़ा ने शादी की थी। तो ये मैंने बहुत दूर से लिया क्योंकि इसमें जाने की बहुत ज़्यादा कॉस्ट है, मेरे बजट में तो है नहीं भाई। लेकिन हाँ, कभी मेरा को जाने का मौका मिला तो मैं वहाँ से ज़रूर आपको दिखाऊंगी। तो आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड कर देती हूँ और आगे भी मैं ऐसे ही व्लॉग लाती रहूँगी और आप लोग मुझे सपोर्ट करना ताकि मैं।